जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिच जैन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते वर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि प्ले स्टूर में आपको इस परकार से देखेगा यह Self Study Classes एप दिखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीके अब Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा Gmail नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर करके आँगे बढ़ेंगे जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Tip Top YouTube चैनल में दोस्तो रोज अपना तीन बजे दोस्तो हिंदी की किलास होती है ठीके हम हिंदी को पढ़ते हैं और हिंदी में दोस्तो हम पढ़ते हैं ब्यापम में आय हुए Old प्रस्णों का ब्याख्या सहत दोस्तो यहां पर हल पढ़ते हैं साथ ही और भी जिस प्रकार की प्रस्ण बनते हैं परिक्षाओं में तो वो पढ़ते हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं दोस्तो संग्या से संबंदित महत्पूर प्रस्णों को ठीक है कि संग्या किस प्रकार से आप से पूछी जाती है उसको हम पढ़ने वाले हैं तो स study material बहुत सारी चीज़ें आपको यहां पर मिलती है ठीक है तो यहां पर सबसे पहला आज का जो प्रशन है कि रास्ट की भाव भाव बाचक संग्या है तो रास्ट की भाव बाचक संग्या बतानी है क्या बनेगी रास्ट की रास्ट ये बनेगी रास्ट ये ता बनेगी रास् कि यहां पर बिल्कुत सही आंसर वता देते हो कि सर राष्ट की अगर भाववाचक संग्या कभी पूची जाएंगी तो हम राष्टियता लगाँगे क्या लगाँगे राष्टियता जो बिल्कुत सही आपने बताया कि राष्ट Using सब्द की भाव बाचक संग्या होती है राष्टिये था है ना और राष्टिये सब्द ब्याकर से बिसेशन होता है क्या होता है जिसे राष्टिये प्रितीक सम्मान राष्टिये गान इत्यादी यह ठीक है अब आपको बताना है कि लिखना किरिया से ये आपको चेन करना है उत्तर आपको क्या हो जाएगा ये इसको छोड़ दो खेर पहलाल इसको छोड़ दो ये गलत प्रस्न हो गया नेक्स्ट बताना सभी मनुस्त बचपन में मीठी खटी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं बाक में संग्या का प्रियोग हुआ है तो कौन सा हुआ है दो बारा, चार बार, पांच बार या पिर छे बार है ना सभी मनुस बच्पन में मीठी, खट्टी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं इस बाक में संग्या का प्रियोग कितनी बार हुआ है कितनी बार हुआ है माई यूण येंड वनली सभी मनुस बच्पन में मीठी, खट्टी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं इसमें संग्या सब्द का प्रियोग हुआ है वो कितनी बार हुआ है पांच बार, देखो कैसे किसी ब्यक्ती बस्तू इस्थान आदी नाम के गुण को क्या कहते है धर्म सभाव का बोथ कराने वाले कुछ संग्या कहते हैं और उप्रोक्त बाक में संग्या का जो प्रियोग हुआ है वो कितनी बार हुआ है, पांच बार हुआ है ठीक है, तो ये भी आपको याद रखने नहीं है है ना, तो कितनी बार हुआ है दोस्तों यहाँ पर पांच बार ठीक है, इसको भी आपको याद रखने नहीं अंगला यहाँ पर देखो समू बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या है बेरी गोड, अन्नु जी समूह बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या है नीम, कुंज, आम या फिर पीपल तो आपको चैन करना है जल्दी से करो समूह बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या होता है नीम होता है आम, पीपल, कुंज, समूह बाचक संग्या का बेंजक सब्द बताना है तो बुलिसर ना नीम होता है, ना आम होता है, ना पीपल होता है, होता है क्या कुंज, क्या होता है कुंज, कुंज समूह बाचक संग्या का बेंजक सब्द है, जो संग्या सब्द किसी समूह या समुदाय का बूत कराते हैं, बहाँ पर कौनसा होता है, कौनसा होता है, समूह बाचक संग्या होता है संग्या की रूप रचना की आधार है तो कौन-कौन सी आधार संग्या की रूप रचना की आधार क्या है लिंग और बचन लिंग और कारक बचन और कारक लिंग बचन और कारक तो संग्या की रूप रचना की आधार क्या माने जाते हैं यह प्रश्मिक दोस्तों आपका बिल्कु सही उत्तर होगा कि संग्या की रूप रचना रूप रचना की जो आधार माने जाते हैं वो आधार माने जाते हैं दोस्तों कौन से लिंग बचन और कारक ठीक है डी नमबर संग्या की रूप रचना की आधार माने जाते हैं लिंग बचन और कारक अ राम में कौनसी संग्या है यह हमें चैन करनी है यहां पर कौनसी संग्या है राम में सभी लोग चैन करेंगे कि राम में कौनसी संग्या है और यहां पर आपका बिल्कुत सही आंसर जो हो जाएगा बोले से राम की बात करते हो तो राम में जो संग्या है वो कौन सी है इसमें से बी कैसे हो जाएगा सुरिता जी प्रश्न किरमाग 6 में बताना था तो अधिकांस लोगों ने बी बता दिया कुछ लोग डी बता रहे हैं तो यहां पर देखो ना तो जाती बाचक है ना भाव बाचक है ना द्रब बाचक है राम तो क्या है अकेला है यानि यह ब्यक्ती बाचक है और ब्यक्ती बाचक ओफ्सन में नहीं है तो D नम्मर आपका बिल्कु सही होगा इनमे से कोई नहीं अंकुल जी इनमे से कोई नहीं राम जाती बाचक नहीं है राम ब्यक्ती बाचक है क्या है राम जब हम बोलते हैं तो किसी एक ब्यक्ती का बोध हो रहा है ठीक है और जब हम मनुस्त बोलते हैं मनुस्त तो मनुस्त जाती का बोध होता है का अंसर ब्यक्ती बाचक संग्या जाती बाचक संग्या भाव बचक संग्या या पिर समुह बाचक संग्या, किसी गुण दसा, स्वभाव या कार का बोद कराने बाले सब्द क्या कहलाती है, प्रस्ण किरमांग सात में, सात में बताना है कपिल जी, रानी जी, लोकेंद्र जी, सात में बताया कि किसी गुण दसा, स्वभाव या कार का बोद जो करवाती है, उन्हें कहा जाता है दोस्तों क्या भाव बाचक संग्या बिलकुल सही बताया लोकंद्र जी भाव बाचक संग्या इसका सी नमबर बिलकुल सही बताया बहुत बढ़िया है ना मुस्कान जी किसी प्राणी बस्तू इस्थान भावादी का नाम ही उसकी संग्या कही जाती है सं कौन सा पड़ा है जल्दी से बताओ व्यक्ति वाचक भाव बाचक जाती वाचक शमूह बाचक और एक आपको ही बताना है द्रब्ब बाचक है ना ये आपने पड़े होंगे तो प्रश्न में दिये सब्द भाव बाचक संग्या की उधारन है किसी भाव गुर्ण दसादी का ज्यान कराने वाले सब्द भाव बाचक संग्या होती है जैसे क्रोध क्रोध क्या है भाव बाचक है मिठास क्या है मिठास भाव बाचक है योवन भाव बाचक है कालीमा ये भी भाव बाचक है ठीक है अब आपको बताना है कि जिस संग्या में केबल एक ही व्यक्ति का या फिर द्रब बाचक संग्या यानि कि प्रश्ण किरमांग आठ का उत्तर आपको बताना है और आठ में आपका बोले सर जिसमें केवल एक व्यक्ति का बोध हो रहा वो ब्यक्ति बाचक संग्या कही जाएगी जो अधिकांस लोगों ने बिलकुँ सही बताया यहाँ पर हारण है आगरा केवल एक सहर है सूर केवल एक आपको पता है है ना और आपको क्रश्ण और राम है ना यह पता है जबकि ब्यक्तियों या बस्तियों की जाती का बोध कराने वाले सब्द जाती बाचक संग्या कहलाती है जबकि जाती का बोध कराने वाले सब्द क्या कहलात जाती बाचक संग्या और जैसे बात करें मनुस से संपूर जाती मनुस जाती का बोध हो रहा लड़का तो लड़का जाती का पूरा बोध हो रहा लड़की तो लड़की जाती का पूरा बोध हो रहा पूरी लड़कियों का है ना बाल योवा है ना ये दोस्तों आपको याद रख लिना है जिन सब्धों से ब्यक्ति या बस्तू के गुड़ों का बोध होता है उन्हें भाव आचक संग्या कहते है जिन सब्दों से ब्यक्ति या बस्तू के गोड़ों पीतल और लोहा है ना ये क्या है द्रब्ब हैं तो ये द्रब्ब बाचक संग्या कहलाईगी ठीक है ये भी याद रख लेना है और जिस संग्या से ब्यक्तियों या बस्तूओं की पूरी जाती का बोध होता है वो क्या कहलाती है पूरी जाती का बोध हो रहा है वो बतानी है भाव बाचक संग्या, शमो बाचक संग्या, जाती बाचक संग्या या फिर द्रब्य बाचक संग्या यहाँ पर आपको चेहन करना है और जब संग्या का अपना पूरा टॉपिक हो जाएगा तो संग्या आपको समझ में आ जाएगी पूरी कि व्यक्ति बाचक क्या है, जाती बाचक क्या है समो बाचक क्या है और यहां पर पूरी बस्तूओं ब्यक्तियों या बस्तूओं की पूरी जाती का बोध होता है वहां पर आपका जाती बाचक संग्या होती है यानि सी नमबर यहां पर आपका बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है संदीप जी बाल सुदा जी है न आपको पताई है फिलाल संग्या के भेद आपको बताना है संग्या के भेद कितने होते हैं दोस्तों प्रश्न किरमां के दस में संग्या के भेद आपको चैन करना है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो यहां पर आपको चैन करना है क्या करना है सुईता तरपाठी जी दीक्षा यादाओ उत्तर हो जाएगा बोली सर संग्या के जो भेद होते हैं एक तो होती है ब्यक्ति बाचक दूसरी जाती बाचक तीसरी भाव बाचक चौती समू बाचक और पांच भी जो होती है वो होती है द्रब बाचक तो आपको टिक करना है कि जो संग्या के भेद होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं पाच प्रकार के होते हैं पाच प्रकार यानि बी नमबर आपको यहाँ पटिक करना है ठीक है और इस जेल प्रहरी डिसंबर 2015 और पुलिस कॉंस्टेबल और प्लाटून कमांडर में एक कॉस्चन पूचा गया है है ना संग्या सब्द का अर्थ है नाम किसी प्राणी बस्तु इस्थान भाव के नाम को संग्या कहते हैं संग्या पाँच प्रकार की होती है दोस्तों इसको आप लोगों को याद रख लेना है ठीक है हाँ में तीन प्रकार की उसके अंदर फिर दो और आ जाते हैं तो दूद पानी स्वना चांदी में संग्या है तो क्या है रानी जी कांती उई के गीता रानी जी प्रश्न किरमा के ग्यारा दूद पानी स्वना चांदी में कौनसी संग्या है द्रब बाचक संग्या भाव बाचक संग्या समुदाय बाचक या फिर जाती बाचक संग्या तब आ द्रब्ब बाचक आपका बिल्कुस सही हो जाएगा दूद पानी सोना चांदी ये द्रब्ब के उधारने ये नम्मर आपने बिल्कुस सही बताया ठीक है तो ये आपने परिभासा तो आपको पता ही है पूरी परिभासा है आपको पता चल गए फिर यहां पर हम बात करें कि गुच्छा, पुंज, धेर, स्रंकला सब्दों में कौनसी संग्या होगी जैसे आप बोलते केले का गुच्छा है ना पुंज देहते पुंज का धेर होता धेर तो ये काई की संग्या होती है ये आपको बताना है प्रस्निक्रमां के बारा में भाव बाचक संग्या, गुण बाचक संग्या, समूव बाचक संग्या, ब्यक्ती बाचक संग्या ये आपका बिलकुल सही आंसर यहां पर आपको चैन करना है आसुतोस जी हैना उत्तर हो जाएगा सा नंबर यानि समूव बाचक संग्या रोज तीन बज़े आपकी हिंदी की किलास हो रही है बहुत सारे लोग जो गोल थे पड़ाई नहीं कर रहे थे वो या थाबत ध्यान रखें तीन बज़े आपकी किलास हो रही है चार बच के बिज्ञान पिक की किलास हो रही है रात में ग्यारा बज़े जीके की किलास होती है तो गुच्छा हो पुंज हो देर हो तो यहाँ पर समूव बाचक संग्या हो जाती है ठीक है रौविन सर्मा जी जिस संग्या में किसी भाव दसा धर्म या गुण का बोध होता है उसे क्या कहते हैं जिस संग्या में किसी भाव का दसा का धर्म का या फिर गुण का बोध होता अगर दसा भाव धर्म गुण आदी का अगर बोध हो रहा है तो बहाँ पर आपकी संग्या हो जाएगी भाव बाचक संग्या यानि आ नम्मर जो है वो बिलकुल सही हो जाएगा अमर जीद जी जिस संग्या सब्दि से पदार्तों की अबस्ता गुण दोस धर्म आदी का संग्या सब्दों से व्यक्ति बस्तू आदी के संग्या का बोध हो उन्हें द्रब बाचक कहते हैं घी तेल स्वना आदी ये द्रब बाचक होंगे जब तक आपको चौदा का उत्तर बता देना है चौदा का उत्तर क्या हो जाएगा इनमें से कौन सा संग्या का उधारन है ये आपको बताना है मुस्कान जी, ये अभी बताना है, आपको बैच पर किलिक नहीं करना है, बैच पर नहीं करना है, स्टोर पर किलिक करना है, अभी आप बैच पर किलिक कर रहे होंगे, इनमें से कौन सा समुव बाचक संग्या है, शोना है, भीड है, अजायब घर है, या पिर हार है और चौदा का आपका बिलको सही आंतर होगा भीड भीड क्या है दोस्तों इस समूव बाचक संग्या की उधारन माना जाएगा बिलको सही आंतर बताया है है ना समूव बाचक की देखें कि जिन सब्दों से बस्तू या प्राणियों के समूव का बोध होता है उन् को याद रख लेना फिर दोस्तों अंगला कोश्चन हमें यहाँ पर पढ़ते हैं कि कौन सा सब्द पदार्त बाचक संग्या है यह बताना है आपको पदार्त बाचक यानि कि आपको चैन करना है यह पदार्त बाचक पूछ लिया गया कि पदार्त बाचक संग्या कौन सी है अ यहाँ पर चैन करना है चार है शोना विश्वास प्रसंसा या फिर जंडा तो आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा सोना यानि की आ नम्मर आपका बिलकुँ सही होगा सोना जिन सब्दों से किसी द्रभ्या पदार्थ का बोध होता है उन्हें द्रभ Case Edit ऐप डाउनलोट करने गें प्रेश्व और आपको इस्टोर्ट पर क्लिक करना है और धोस्तों हिंदी ब्याकरन का भी कोर्स दीरे दीरे सारी कोर्स कंप्रीट बहां पर आपको मिले लगेंगेजिए पिलाल अभी आप बहां पर क्या करें कि दोस्तों देख लें सैनेक कौनसी संग्या है यानि कि आपका उत्तर हो जाएगा क्या सैनेक सैनेक बताना है तो सैनेक जो होगा वो बताओ कौनसी हो जाएगी यहाँ पर सैनेक सैनेक सी नमबर अब यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं हो ना देखो सैनेक मतला हो जाएगा जाती बाचक लेकिन अगर सैना की बात हो तो सैना क्या हो जाएगा सैना क्या हो जाएगा समूह बाचक सैना शमूह बाचक और सैनक जो होगा सैनक क्या है जाती बाचक है ना सैनक पूरे सैनक जाती की बूत करवा रहा है है ना जबकि जो सैना है वो समूह बाचक हो जाएगी इस प्रकार से कन्फ्यूज नहीं हो ना सै जाती बाचक सेना समुह बाचक ठीक है यह याद रखेंगे अब यहाँ पर जाती बाचक संग्या को चुनना है हमें जाती बाचक संग्या को चुनना है हिमालाय स्वना नदी या पिर सभा दोस्तों आप जेल प्रहरी की कर रहे हैं या पिर MP पुलिस की कर रहे हैं या MP SI की कर हिंदी आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है जेल प्रहरी बालों के एकजाम की अभी जो डेट है वो 20-29 नवंबर ही है इसलिए अच्छे से पढ़ाई करें और यहां पर जाती बाचक संग्या पूचा गया तो जाती बाचक संग्या आपने सही चेन किया है आरवाए है ना क्या हो जाएगा आकास जी नदी नदी यानि कि सारी नदिया और अगर मैं कह देता गंगा तो गंगा में आपका क्या हो जाएगा ब्यक्ती बाचक संग्या और नदी में पूरी नदिया आ गई चाहे वो गंगा हो नर्वदा हो चाहे कोई भी हो ठीक है यह आपको याद हैं या हम बोलते ना कि हमारे देश के सैनेक हमारे देश के सैनेक बाडर पर तैनात हैं तो सैनेक जब आप नाम लेते हो तो किसी एक ब्यक्ति का नाम नहीं लेते हैं हमारे देश के सैनेक बाडर पर मुझूद हैं तो समन नहीं आ सकता है ना तो सैनेक मतलब होता है जाती इस परकार से याद रख रहे ना है बैकारक जो संग्या या सरबनाम से किसी संग्या का बोध इस्तापित करता है बैक क्या कहलाता है यह बताना है आपको एप में जल्दी मटेरियल आ जाएगा है ना तो आपको बताना बैकारक अभी दो दिन तो हुए एप को पबलिस किये मटेरियल में थोड़ा सा टाइम लगेगा है ना तो बैकारक जो संग्या सरबनाम से किसी संग्या का संबंद इस्तापित करता है बैक क्या कहलाता है प्रश्निक रमांग 18 में और 18 में आपका बिल जिस रूप से किसी एक बस्तू का दूसरी बस्तू किस से शंबंद प्रगट हो अत्वा जो संग्या या सरबनाम में किसी संग्या का संबंद इस्तापित करता है बैस संबंद कारक कहलाता है निम्न में संग्या का उधारन नहीं है तो कौन सा नहीं है ऐसे प्रश्न थोड़ कौन सा नहीं है, बोली सर सुन्दरी तो है, मानव भी है, पटना भी है, लेकिन क्या नहीं है, वह, वह काई का है, सर्वनाम का, है ना, संग्या के इस्थान पर जो सब्द प्रियोग होते हैं, वो सर्वनाम कहलाते हैं, तो वह क्या है, सर्वनाम, यह संग्या नहीं है, है ना, तो B-Number आपका सई हो जाएगा B-Number वह हैना मानव तो जाती बाचक संग्या है ये भी याद रखना और निम्न में बह संग्या का उधारन नहीं है किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान के नाम को संग्या कहते हैं बह तो क्या है सर्वनाम का उधारन है हैना संग्या के इस्तान पर प्रियोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं ये भी आपको बताना है अब यहाँ पर बताएंगे कि आज भी भारत में सर्वन कुमार पैदा होते हैं बाक्त में रिखान के सब्द में संग्या बताना है जेल प्रहरी का एक्जाम अभी आपका 20 से 29 नवंबर 20 से 29 नवंबर इसलिए तो बोल रहे हैं पड़ाई आप कर रहे हो क्योंकि आप लोगों ने तो छोड़ी दिया कि अब एक्जाम पता नहीं कब होगा 20 से अभ्यापम की साइट पर जाके देख लो अभी भी 20 तारीक यानि कि इसी मैने की 20 तारीक से लेकर 29 तारीक तक एक्जाम की डेट है ठीक है और यहाँ पर आपको चैन करना है कि आज भी भारत में सर्वन कुमार पैदा होते हैं बाक में रेकान के सब्द में संग्या है तो वो क्या है सिर्वन कुमार सिर्बन कुमार यानि कि एक सिर्बन कुमार की बात नहीं हो रही है यहाँ पर जाती बाचक संग्या हो जाएगा ब्यक्ती बाचक नहीं होगा दोस्तों यहाँ पर आपने सिर्बन नाम देख लिया तो सा लगा दिया सी के जी पंकर जी बिलकों सही बताया आपने है ना बाकी लोगों ने B लग C लगा दिया अधिकांस लोग C ही लगा रहा है सौनम पांडे जी B बिलकों सही है है ना अब आपको देखो कि जो C बाले हैं वो जरा देखो यहाँ पर प्रशन को थोड़ा सा अच्छे से पढ़ दो अधिकांस लोगों ने C लगाया कलपना जी B लगाया केबल दो या तीन अंकर जी ने B लगाया दो या तीन लोगों ने B लगाया और सभी ने C लगाया यहाँ पर उत्तर आपका B है सातियो मुस्कान जी क्योंकि बाक के रेखान के सब्द में जाती बाचक संग्या है जिस संग्या सब्द में उसकी संपूर जाती का बोध हो उसे जाती बाचक संग्या कहते हैं यहाँ पर आपको बताना कि आज भी भारत में शिरबण कुमार पैदा होते हैं शिरबण कुमार मतलब ऐ ऐसे ब्यक्ति पेदा होते हैं जो अपने बाप की मतारी की है ना सेबा करते हैं तो किसी एक ब्यक्ति की बात नहीं हुई यहाँ पर एक जाती की बात हो गई है कि यह से बहुत से बहुत सारे सरबन कुमार पेदा होते हैं तो इसको नाम आ गया सरबन कुमार तो इससे मतलब य नहीं होता कि आप व्यक्ति बाचक लगा दो प्रस्न के पूरे बाक को भी आपको पढ़ना है जिससे क्या अर्थ निकल रहा है है ना यही प्रस्न गलत होते हैं अनन्त यादव जी और बाबुलाल जी अब यहाँ पर प्रति बर्स नदी में बार आ जाती है प्रति बर्स नद की बात हो रही है तो नदी में बार आ जाती है तो यहाँ पर आपका बिलकुस सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा जाती बाचक जाती बाचक यानि बी नमबर आपका बिलकुस सही हो जाएगा रौविन सरमा जी है ना बी नमबर जाती बाचक आपका सही होगा यहाँ प का है ना ये जाती बाचक संग्या की उधारना होते हैं और निवनवय से कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या नहीं है नहीं है बताना है प्रश्न किरमां के 22 में सभी लोग लाइक जरू कर देना और नीचे आपका नंबर चला है और नीचे अप पर पिले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे और कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या नहीं है यह आपको बतानी है बगुला है लड़का है आनंद है या पर डाकु ए कौन सा नहीं है यह बतानी है नहीं बोलिसे लड़का तो जाती बाचक है है ना और बगुला ए भी जाती बाचक है है ना डाकु ए भी जाती बाचक है लेकिन आपका उत्तर क्या हो जाएगा आनंद आनंद हो जाएगा आनंद आपका बिलकु सही है ठीक है डी नमबर डी नमबर नदी में बाड़ा जाती है नदी का नाम नहीं लिया गया कि गंगा में बाड़ा जाती है नदी का नाम नहीं लिया कि गंगा में बाड़ा जाती है या नर्वदा में बाड़ा जाती है नदी में बाड़ा जाती है बरसात के मौसम में बाड़ा जाती है तो नर्वदा ये क्या है व्यक्ति बाचक संग्या है ठीक है तो उक्त में आनंद जाती बाचक संग्या नहीं है जिस संग्या सब्द से शंपूर जाती का बोध होता है बहाँ पर जाती बाचक होता है डीरमर आपका बिलकु सही होगा कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या का ह 23 गंगा स्वर्ग मनुस्त या पर मंडल नदी में Defense नहीं होना नदी मतलब जितनी नदीया है चाहिए वो गंगा हो, नर्वदा हो सबी नदीया आ जाएंगी नदी में परवत मतलब जितनी परवत हैं सबी परवत आ जाएंगे है ना ये भी आपको याद रख ली नहीं है और यहाँ पर कौन सा जाती बाचक संग्या है वो क्या है मनुस्त मनुस्त मतलब जितने भी मनुस्त है सारे मनुस्त इसमें जाती बाचक में आ जाएंगे और मैं बोलूं अगर कि क्या बोलूं बाबुलाल पटेल तो बावुलाल पटेल क्या है ब्यक्ति बाचक संग्या है ये भी माला बेरागी क्या है ब्यक्ति बाचक संग्या है तो ये याद रख लेना तो इन वैसे जाती बाचक संग्या क्या है मनुस से ठीक है बी नमबर जिस संग्या सब्दे से उसकी संपूर जाती का बोध हो उसे जाती बाचक, मनुस, पसू, पसू जाती, पक्छी, गाउं, गाउं भी आएगा, गाउं मतलब जितने भी गाउं है सब, और मैं अगर बोलू, आपके गाउं का नाम, कि मान के चलो हम कुछ बोलते दें, जबलपुर, तो जबलपुर क्या है, ये ब्यक्ती बाचक संग्या है, ये जबलपुर केवल एक है, एक, तो ब्यक्ती बाचक संग्या हो जाएगी, आगरा, एक, ब्यक्ती बाचक संग्या, ठीक है, इन में, और मैं बोलू, सहर, सहर, तो सहर, जाती बाचक संग्या के अंतरगत आएगा, क्योंकि सहर से संपूर सहरों का बोध हो रहा है, ठीक है, एक भावाचक संग्या कौन सी है इसपस्ट, सौंदर, सिस्ट या फिर यतिस्ट यानि की 24 भावाचक संग्या का हमें उधारन चेन करना है यहाँ पर खेम सिंग जी, कपिल गर्ग और यहाँ पर इनमें एक भावाचक संग्या है तो वो भावाचक संग्या कौन सी है स्वंदर है ना स्वंदर क्या है भावाचक संग्या है ठीक है जो संग्या सब्द गुर्ण धर्म दसा अवस्ता भावादी का बोद कराए उन्हें भावाचक संग्या कहते हैं ठीक है तो इनमें हम बिलकुल पूरा देख रहे हैं दोस्तो को अच्छे से पढ़ना है फिर उत्तर लगाना है कि कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब्यक्ती बाचक संग्या है तो आपको बताना है क्या हो जाएगा इसका सयुतर हिमालाए स्वनम पांडे जी उत्तर इसका सयुगा हिमालाए सब्द जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब्यक्ती बाचक संग्या है यह ब्यक्ती बाचक ए नमबर हिमालाए ठीक है ये नमबर गंगा किस प्रकार की संग्या है दोस्तों गंगा गंगा बताना है हमें रबेंद्र सिंग जी गंगा ब्यक्ती बाचक है भाव बाचक है जाती बाचक है समूह बाचक किसी का आंसर गलत नहीं आने चाहिए अब गंगा किस प्रकार की संग्या है 26 में और अधिकांस लोगों ने उत्तर बता रहे हैं कमला ठाकुर जी भी बता रहे हैं 26 का पड़ापट से सबी लोग बताएंगे में सारे आंसर देख रहा हूं किसी का प्रस्न भी गलत नहीं आने चाहिए है ना अंकुर जी फिर भी भी बता रहे हैं कांति उई के भी बता रहे हैं और राकेश जी भी बता रहे हैं तो जितने भी 4-5 लोग भी बता रहे हैं मैंने आपको कई बार बता दिया है यहां पर गलत नहीं करना साथियो एक गंगा क्या है गंगा क्या है एक है कि बहुत सारी गंगा है जल्दी बताओ गंगा जब अपन लेते हैं असोग जी तो गंगा क्या है एक है यूनिक है गंगा अदुत्ति है गंगा है ना तो गंगा क् दोस्तों क्या है ब्यक्ति बाचक है और अगर मैं बोलू कि नदी नदी तो नदी मतलब होता है बहुत सारी नदियां जितनी भी है चाहिए वो नर्वदा हो गंगा हो सारी नदियां नदी के अंतर गताएंगे है ना ये गंगा एक नाम है और हम पढ़ते हैं कि किसी ब्यक्ति बस्तू या इस्थान के नाम को क्या कहते हैं संग्या कहते हैं है ना तो नाम आया यहाँ पर नाम और जहाँ पर नाम आता है बहाँ पर ब्यक्ति बाचक संग्या होती है किसी एक ब्यक्ति का नाम होता है और जहां पर पूरी जाती का बोध होता है जाती बाचक संग्या जो लोग गलत कर रहे हैं वो तोड़ा सा अच्छे से इसको समझ लोग गलत नहीं होनी चाहिए किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान तता नाम के गुर्धर्म सुवाव का बोध कराने वाले सब्द शंग्या कहलाते हैं इनमें हम पूरी संग्या भी पढ़ रहे हैं केवल एक ब्यक्ति केवल एक ब्यक्ति बस्तु या इस्थान के लिए बस्तु के लिए या इस्थान के लिए जिस नाम का प्रियोग होता है उसे ब्यक्ती बाचक कहते हैं, केव़ल एक ब्यक्ती के लिए? चाय वो गंगा हो है ना चाय वो नर्वदा हो चाय बात करें अंकूर बयास हो या चाय बात करें लोकेंदर जी हो यह क्या है सिर्फ एक ब्यक्ति है है ना तो एक बस्तू है व्यक्ति है या इस्थान है तो इसे क्या कहेंगे व्यक्ति बाचक संग्या जाती बाचक जिस संग्या सबसे उसकी संपूर जाती हम अगर मनुस्त नाम लेते हैं मनुस्त तो मनुस्त एक नहीं है जितने भी संसार में मनुस्त है सब का बोध हो जाता ह तो जंपूर जाती का बोध कराने बाले जाती बाचक संग्या भाव आचक संग्या जिस संग्या सबसे पदार्तों की अबस्था गोण दोस धर्म आदि का बोध हो उसे क्या कहते हैं भाव आचक अबस्था अबस्था जैसे व्यक्ति की अबस्था क्या होती है वुडापा रख लेना अन्य दोभेद समू बाचक और द्रब बाचक संग्या हैं समू बाचक में जिन संग्या सब्दों के ब्यक्तियों बस्तियों आदि के समू का बोध हो वो क्या कहलाती है समू बाचक संग्या ठीक है यह आपको याद रख लेना है अब देखते हैं नीचे यहाँ पर आ जाते हैं अच्चे से पड़ो बहुत बढ़ गया तरीके से सही हो जाएगा है ना यहाँ पर आते हैं कि द्रब बाचक जिन संग्या सब्दों से किसी धातू द्रब बादी पदार्तों का बोध हो उन्हें द्रब बाचक संग्या कहलाते हैं दोस्तों अब गलत नहीं होने चाहिए द्रब बाचक हो ब्यक्ति या जाती बाचक अब देखते हैं किसका गलत हुए बेहन है समू बाचक भाव बाचक ब्यक्ति बाचक या जाती बाचक बेहन क्या है जाती बाचक है कि भाव बाचक है या ब्यक्ति बाचक है प्रश्न किरमा आपका chapter है वो आपको clear होनी चाहिए फटाक से उत्तर बताओ सबी लोग बहन है क्या है शमो बाचक है बाव बाचक है बैक्ती बाचक या फिर जाती बाचक तो आपने बिल्कुल सही आंसर बता रहें सबी लोग कि सर बहन क्या है जाती बाचक बहन क्या है जाती बाचक संग्या है यानि कि D नमर यानि कि संसार में जितने भी बहन है चाहिए मेरी बहन हो चाहिए दिनेश की बहन हो चाहिए सोक की बहन हो अंकोर की बहन हो सबी बहनों का यहाँ पर बोध हो रहा बहन से यानि जाती बाचक ठीक है जिस संग्या सब्द से उसकी संपूर जाती का बोध हो जाता है उसे जाती बाचक बहन जाती बाचक है ठीक है दोरना किरिया से बनने बाली भावाचक संग्या कौनसी है दोरना से कौनसी बनेगी तो ये थोड़ा सा कठेन क्वेस्चन है लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इसका सही उत्तर 20 का जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा दोड़ना किरिया से बनने वाली जो फावाचक संग्या है वो कौनसी है दोड़ यानि की बी नमबर दोड़ बी नमबर अन असर है यहाँ पर देखो दोड़ना किरिया से बनने वाली भावाचक संग्या है क्या दोड़ जिस संग्या सब्द से किसी ब्यक्ति बस्तु आदी ब्यक्ति बस्तु ब्यक्ति पसु आदी गोड़ दसा दसा और अबस्ता आदी का बोध होता है उसे भावाचक याद रख ल बी नमबर सिका देवी जी, ठीके, अब आपको बताने बहाओ सब्द उधारण है, तो किसका है, बहाओ, बहाओ का चेन करना है, काई का उधारण है, बहाओ का उधारण बताना है, दोस्तों यहाँ पर, तो बहाओ तो दिख गया होगा आपको, किसरी काई का है, बहाओ बाच चंतेवारी जी और यहाँ पर बहाव सब्दोदारण है बहाव बाचक संग्या जिस संग्या सब्दे में गोण धर्म आदी का बोध होता है द्रब बाचक नहीं है बहाव आप ये ना ले कि पानी बोलना है सर वो तो बहाव है दसा का बोध हो रहा है यहाँ पर गोण दसा का जहां पर ब्याव बोध होता है बहाव बाचक अब यह नहीं बोलना कि बहाव पानी का बहाव यहां कचका वो तो कुछका भी हो सकता है लेकिन बहाव पूचा यहां पर पानी का बहाव नहीं पूचा या पानी नहीं पूचा आपसे बहाव केवल बहाव तो बहाव बहाव ब अधारन क्या है भोचपुरी निजत ज्वाला-मुखी या फिर सभाव χ थर्टी का अंसर वाव-वाzing संग्या का अधारन अधुरिसर भोचपुरी तो है नहीं ज्वाला-मुखी है नहीं सभाव एह नहीं तो क्या हो जाएगा ये निजत्त का एक भाव होता है आप बोलते हो कि ये मेरी जो है निजत्त या मेरी निजी पैंडराइव है ऐसे बोलते है निजी तो निजत्त का एक भाव होता है ये मेरी खुद की पुस्तक है ये मेरी निजी पुस्तक है इस परकार से बोलते है न तो ये निजत्त तो क्या है यह भाव आचक संग्या है ठीक है तो बी नमबर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा और मुझे नहीं लगता कि संग्या से कोई गलत प्रस्ण करेगा आप है ना सबी लोग भाव आचक संग्या को थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ देना घर पे यूँकि मैंने देखा कि भाव आचक संग्या में आप लोग थोड़ा सा क्या कर रहे हो गलतिया कर रहे हो ठीक है दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको ब देखें कि play store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study classes टीक है ब्ले стр में आपको self study classes का app दिखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo इसमें डळा ना है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे